करीब 3 किलो मीटर दूर में गाड़ी खराब है तो रस्ते में उसका बाइक सायद बंद हो गया है इस गुटी है देख नकाखा हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग वेल्कम तो माइ यूटुब चैनल आई होप योगाई आल भी वेल आप सभी अच्छे होंगे और एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है अभी क्या सीन हो गया है मेरा चाचा आया था मेरे पास और वो जा रहा था अपने घर तो र गया है इसकुटी है इसकुटी का बैटरी भी साइज डाउन हो गया है तो इस्टार्ट नहीं हो रहा है तो मैं जा रहा हूं उसका हेल्प करने बहुत हेल्पफुल मतलब हेल्पफुल वीडियो होने वाला है तो आप वीडियो में बने रहिए चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना video को like कर देना video को share कर देना तो चलिए चलते हैं देखो यार भाई लोг क्या होता है अगर बंदे की गाड़ी खराब हो जाए अगर गाड़ी खराब हो जाता है तो बहुत ही ज़्यादे दिक्कत होता है आप सभी को मैंसे किसी का भी भाइक खराब हुआ होगा जो छेल चुका है वो जान रहा है कैसा लगता है है ना तो भाई हेल्प करनी चाहिए यार और मैं अभी फटापट से जा रहा हूं उसका भाईक को चालू करने के लिए तो देखिया फ्रेंड्स मेरे घर से करीब तीन किलो मीटर दूर में गाड़ी खराब है तो चलिए गाड़ी को चालू करते हैं पूरा बैट्री दान युँआ कर दो दो नहादा थार प्रेंवाब तीन का टीन करते हैं तो फ्रेंट्स देखिए अभी गाड़ी जो है चालू हो गया है और अभी चाचा लोग निकलेंगे घर के लिए तो फ्रेंट्स मैं था अभी यहीं पे बाइक श्टार्ट हो गया चाचा लोग का और उन लोग निकल रहे हैं अपने घर के लिए यहीं पे सायद मेरे से ही फोन पर बात कर रहा था और बंद हो गया था बैटरी डाउन भी हो गया था और मैं बाइक चालू कर दिया उन लोगो का हो गया बाइक चालू और फिर उन लोग अपने घार के लिए निकल गये अभी और मैं भी निकलूंगा अभी अपने घर के लिए तो चलो यार अच्छा लगा भई किसी का हेल्प करके अच्छा लगता है अपने को भी सामने वाला बंदा जब खुस हो जाता है उसका हेल्प हम लोग करते हैं वो खुस हो जाता है तो अच्छा भी लगता है यार तो भाई लोग किसी की हेल्प करने में जो खुसी मिलता है ना वो जो हेल्प करता है वही जानता है यार तो हेल्प करनी चाहिए यार अच्छी बात है तो चलो यार आज को वीडियो में एही पर एंड करता हूँ चैनल में यह देख सकते हैं मेरा चाचा जो है दो बच्चों के साथ और चाची चार लोग उन लोग एक बाइट पे जाह व करてा है रचार लोग वह नि哥 स्थाची चार लोग गिल्चे के में दोर कर भाची को आसके भाची चार बाचीची मेरा के लिखने टा झाल झाल